Maharashtra में फडणवीस के सिर सीएम का ताज सजा रहेगा या फिर विपक्ष को सत्ता में आने का मौका मिलेगा, इसी बड़े सवाल पर आज सभी की निगाहें टिकी थी, जिसका जवाब देश के सर्वोच्च न्यायालय के पास था। लेकिन कोर्ट ने आज जवाब तो नहीं दिया, मगर ऐसा आदेश सुना दिया जिसने बीजेपी की सांसों को अटका दिया है, जबकि विपक्ष को नया मौका दे दिया है। तो आज Maharashtra मसले पर क्या रहा सुप्रीम कोर्ट का रुख, किसे मिला साथ और किस पर गिरी गाज, आइए देखते हैं।
Maharashtra में जब से चुनावी नतीजे घोषित हुए हैं, तब से ही सूबे की सियासी लड़ाई सुप्रीम कोर्ट पहुंच रही है। पहले माथा पच्ची सरकार बनाने के दावे को लेकर थी और अब सरकार गिराने को लेकर है। पहले भी Shivsena कोर्ट में बीजेपी के खिलाफ पहुंची थी और अब भी कोर्ट में Shivsena ही पहुंची है, लेकिन अब की बार कांग्रेस और NCP भी उसके साथ ही बने हैं। तीनों दलों ने राज्यपाल के आदेश को रद्द करने के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की, जिस पर आज कोर्ट ने सुनवाई करते हुए सभी पक्षों यानी केंद्र सरकार, Maharashtra सरकार, सीएम फडणवीस और डिप्टी सीएम Ajit Pawar को नोटिस जारी किया है। लेकिन बड़ी मुश्किल बीजेपी के लिए है, क्योंकि सर्वोच्च अदालत ने उससे राज्यपाल का आदेश और फडणवीस का समर्थन पत्र मांगा है। साथ ही केंद्र सरकार को जवाब देने का आदेश दिया है। आज कोर्ट में जिरह के दौरान सरकार की तरफ से पेश हुए अटॉर्नी जनरल मुकुल रोहतगी ने कहा कि राज्यपाल अपने विवेक से फैसला लेने को स्वतंत्र हैं। राज्यपाल ने सड़क से किसी को उठाकर शपथ नहीं दिलाई। इसी के साथ ही उन्होंने कहा कि राज्यपाल के फैसले की न्यायिक समीक्षा नहीं हो सकती, जिस पर कोर्ट ने नाराजगी जाहिर करते हुए कहा कि इसका मतलब यह नहीं है कि किसी को भी शपथ दिला दी जाए। कोर्ट से मिले समर्थन के बाद तो विपक्ष के तेवर और तल्ख हो गए हैं। NCP की तरफ से पक्ष रखते हुए अभिषेक मनु सिंघवी ने जल्द से जल्द बहुमत परीक्षण की मांग कर डाली है। वहीं Shivsena की तरफ से दलील दे रहे Kapil Sibal ने भी कोर्ट से कर्नाटक की तर्ज पर 24 घंटे के भीतर बहुमत परीक्षण कराने का आदेश देने की मांग की। लंबी चली इस बहस के बाद कोर्ट ने कल सुबह 10:30 बजे फिर से सुनवाई का आदेश दिया है। यानी आज भले ही कोर्ट ने फ्लोर टेस्ट का फैसला ना सुनाया हो, लेकिन नोटिस जारी कर केंद्र से लेकर प्रदेश सरकार को कटघरे में खड़ा जरूर कर दिया है। ऐसे में देखना दिलचस्प होगा कि कल कोर्ट का फैसला किसके पक्ष में रहता है। DBLIVE की रिपोर्ट।